तो हाली में अगर आपने खरीदा है OnePlus Card 12R कुछ है होगा यहाँ पे काफी बढ़िया-बढ़िया cases और आज आपके भाई के पास आ गया है दस से भी जादा cases जो कि मैंने Amazon से flip card से हर जगे से जो है यहाँ पर मंगवाये हैं आपको मैं एक-एक cover दिखाने वाला हूँ कौन सा किस budget में अच्छा होगा और कौन सा आपको यहाँ पर बाई करना चाहिए तो हम यहाँ पर एक-एक brand के covers चेक करें कि इस brand के अंदर कितने covers आते हैं यहाँ पर available कितने हैं और वही covers में आपको सारे दिखाने वाला हूँ तो सबसे पहला जो brand है हमारे पास हो है gift card सबसे पहला case है यहाँ पर यह वाला जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीए का दिखता है यहाँ पर यह जो है एकदम hard plastic का बनावा आपको दिख जाएगा यहाँ यह बिल्कुल भी flexible नही में zero है एक बार अब जल्दी से phone लगा लेते हैं तो phone लगाने के बाद कुछ इस तरीके का लुक आता है यहाँ पर मेरे पास gray color वाला oneplus 12 आ रहे तो आप देख सकते हैं लुक किस तरीके का लुक जो है पूरी तरीकी से छुप जाता है लेकिन आप देख सकते हैं camera protection बहुत ह भी काफी अच्छी है बहुत ही tactile feeling वाले आपको buttons देखने को मिल जाएंगे साथ ही में यहाँ पर जो है आपको mute switch का जो cutout है वो भी बहुत ही proper देखने को मिल जाएगा आप easily यहाँ पर mute switch को access कर सकते हैं सारी चीज़े इसमें अच्छी है सिर्फ एक चीज़ को छोड़के ज देख सकते हैं यहाँ पर जो है बिल्कुल भी यह उभरा हुआ नहीं है तो अगर आपका phone सामने की तरफ से गिरता है screen के तरफ से तो zero protection मिलेगा और ऐसे कोने से भी गिरता आपका phone तो भी बिल्कुल protection नहीं मिलने वाला यह कवर सिफ उनी लोगों के लिए जिनको यहाँ प रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि protection मेरे लिए सबसे उपर आता है और अगला cover जो gift card का है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके का cover है जो कि एक transparent kind of cover है यहाँ पर जो है transparent सिर्फ back की तरफ से है side से यह transparent नहीं है इसकी कुछ फाइदे भी है और कुछ नुकसान भी है एक बार पहल है कि यहाँ पर आपके phone के जो sides यहाँ पर छुप जाते हैं फोड़ा सा phone का खूबसूरती कम हो जाता है लेकिन क्योंकि back से transparent हो तो देख सकते हैं बहुत यह अच्छा look देता है साथी में यहाँ पर यह जो है ग्लॉसी finish के साथ आता है तो इसमें जो है काफी जल्दी दाग दब्बे और scratches वगरा पढ़ जाते हैं यलो नहीं होता है लेकिन यहाँ पर जो है दाग दब्बे और जो है आपके fingerprints काफी जल्दी चिपक जाते हैं और साती में अगर आप इसे चावी के साथ रख देते तो काफी जल्दी scratches वगरा पढ़ जाएंगे इस वाले case के ऊपर क्य sticker में आप यहाँ पर जो है जाने से बचाएगा बटन की quality बहुत ही बढ़िया है बहुत ही टेक्टाइल क्वालेटी के बटन से देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही easily यहाँ जो है volume of down हो जा रहा है बिना जादा efforts लगाए लेकिन यहाँ पर साथ में जो है side में जो alert slider है उसका सामने की तरफ से protection अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो हलका full का protection देदेगा यह देख सकते हैं यह हलका full का यहाँ से उबरा हुआ है उपर से और नीचे से तो आपको हलका full का protection मिल जाएगा सामने की तरफ से भी लेकिन अगर आपका phone एकदम brutal तरीके से गरता है एकदम ही कॉर्णर में भी आपको air cushion technology मिल जाता है तो अगर आपका phone ऐसे कोने से भी गिरता है तो आपके phone को अच्छा protection मिल जाएगा तो यह वाला cover है थोड़ा सा upgraded version है इस पहले वाले cover का क्योंकि यह पहला cover एकदम single piece plastic एकदम thin plastic से बना हुआ था तो इसमें protection उतना नहीं था लेकिन यह वाला cover है वो यहाँ पे काफी अच्छी quality का बना हुआ है और overall protection के मामले में भी थोड़ा सा better है as compared to इस वाले cover के तो definitely अगर आपको हलका सा better cover चाहिए उस वाले cover से तो आप इस वाले के साथ जा सकते हैं लेकिन इस वाले में आपका phone हलका सा यहाँ पे मोटा हो जाएगा इसमें आपको वो black वाले borders देखने को नहीं मिलते हैं इसमें पूरा transparent cover है तो अगर आप पूरे transparent cover में interested हैं अगर आपको अपने पूरे phone का खूबसूरती दिखाना है तो आप यहाँ पे यह वाला cover चेक आउट कर सकते हैं अब जल्दी से यहाँ पे phone लगा लेते हैं और उस करूँ तो यहाँ पे पीछे से yellow नहीं होगा क्योंकि पीछे से hard plastic का बना हुआ है लेकिन यह side से पूरी तरीके से yellow हो जाएगा यह चीज़ यहाँ पे इस वाले cover में देखने को मिलती है लेकिन इसमें यह cover काफी अच्छी quality का लगा यार मुझे यहाँ पे इतने कम price का होने प्रॉपर दिया गया है नीचे के cut-out बिकदम ऊपर के cut-out बिकदम प्रॉपर है यह देखे आयर ब्लस्टर के cut-out बिकदम अच्छे तरीके से दिया गया है साथ में बता दू यहाँ पर बटन की quality है वह बहुत ही tactile feeling वाली है easily यहाँ पे जो है मैं इसे use कर पा रहा हूँ बहुत ही easily यहाँ पे चीजे click हो जा रही है buttons यहाँ पे click हो जा रहे है पर साथी में यहाँ पे जो alert slider है इसको भी आप यहाँ पे easily access कर सकते हैं कोई भी आपको दिक्कत नहीं आईगी यहाँ देखे मैं एधर किसने easy तरीके से इसे access कर रहा हूँ protection के मामले में यहाँ पे आपको मैंने बता दिया sides में काफी अच्छा protection मिल जाता है पीछे भी बहुत यह अच्छा protection है camera protection भी बाढ़िया है लेकिन सामने की तरफ से भी यहाँ पे आपको अच्छा खासा ठीक ठाक सा protection मिल जाता है अलग कि यहाँ पर यह बिल्कुल भी protect नहीं करता है लेकिन इसमें एक advantage भी है और एक disadvantage भी है advantage की बार में बात करो तो यहाँ पे आप easily अपने curve display को use कर पाओगे यह curve को आप feel कर पाओगे यहाँ पे और इसमें जो disadvantage है कि अगर आपका phone ऐसे गिरता है तो अगर आपका phone इस तरीकी से ऐसे नीचे ग खरा गया तो यहाँ पे आपका phone तूट सकता है आपका screen तूट सकता है तो अगर आप यह वाला जो है सोच रहे हैं cover buy करने का तो मेरी तरफ से यहाँ पे यह वाला cover recommended रहेगा लेकिन यहाँ पे आपको screen guard लगा लेना है tempered glass लगाना है यहाँ पे यह पन्नी वाला screen guard नहीं ल लगेगा देखने में और अगला cover भी यहाँ पे gift card के तरफ से ही है यहाँ पे काफी हद तक box में आने वाले cover जैसा ही दिखता है box में जो gray color का cover आता है यहाँ पे black वाले oneplus 2LR के साथ कुछ उसी तरीके से यह आला cover भी दिखता है लेकिन इस वाले का यहाँ पे थोड़ा सा म यहाँ पे लुक आता है इस cover के साथ phone को हाथ में लेते हैं यहाँ पे काफी जादा grippy feel आती है काफी जादा अच्छा grip बनता है हातों में ऐसा लगता है कि आपके हाथों से phone बिल्कुल भी नहीं गिरेगा और इसको पकड़ के रखने में भी काफी सही यहाँ पे grippy feel आती है जो है तुझ आप इसको ले सकते हैं लेकिन यहाँ पर protection के मामले में उतना कुछ खास देखने को नहीं मिलता है यहाँ पे पीछे की तरफ जो है camera protection हलका फुल का देखने को मिल जाता है यहाँ पे drop protection बिल्कुल भी नहीं है zero drop protection है सामने की तरफ से भी screen की तरफ से कोष भी protection नहीं मिलता है तो यहाँ पर definitely अगर आप यहाला कवर बाई करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है एक tempered glass लगा लेना चाहिए लेकि ना overall यहाँ पर यहाँ पर काफी आदा शांदार लगता है काफी lightweight लगता है और अगर आपको एक slim trim cover चाहिए तो आप इसे ले सकते हैं matte finishing के साथ आता है तो grip भी काफी अच्छी बनती है हाथों में और अगला हमारे case है वहाँ फ्लिपकार्ट से मैंने buy कर रहा था और फ्लिपकार्ट मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है तो मैं यहाँ पर इसे open करके देख लिया था ताक कि यहाँ पर पता चले कि भाई सही product आ हुआ है oneplus का यहाँ पर branding क्या हुआ है cutouts हम देखेंगे जल्दी से लेकिन अंदर की तरफ है आपको वह velvet finish दिया गया है लेकिन यहाँ जल्दी से phone को लगा करके आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा कि यहाँ पर protection के मामले में पीछे camera को ठीक ठाक protect कर लेता है protection के माम यह वाला cover normally local stores पे local दुकानों में आपको 150 से 200 रुपीज का मिल जाएगा कहीं कहीं पर 100 रुपए का भी मिल जाता है लेकिन cutouts देख सकते हैं उपर के तरफ proper है नीचे के तरफ भी cutouts proper है side में buttons मुझे ठीक ठाक से लगे थोड़े से जादा जोर से click करना पड़ता है as compared to बाक देखेंगे तो यहां पर center में नहीं है यह वाला logo थोड़ा से यहां पर तीड़ा है और थोड़ा से यहां पर left side में print किया गया है इस logo को तो overall यहाला cover दिखने में काफी अच्छा है feel में काफी अच्छा है और यहां पर सस्ता भी है लेकिन protection के मामने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है phone किसी भी angle से किसी भी side से किसी भी kone से गिरता है आपका phone तो आपका phone टूट जाएगा अब बढ़ते हैं अगले brand की तरफ जो कि है यहां पर rig gear तो सबसे पहला जो rig gear का cover है वह है मेरे पास यहां पर carbon fiber look के साथ वैसे यहां पर दिखता है डिट्टो gift card वाले case के जैसा gift card वाला जो case था उसी की तरह यहां पर यहां पर दिखता है उसी की तरह feeling भी है इसकी क्योंकि यह वाला cover भी न यहां पर single plastic के सा बना हुआ देख सकते हैं यहां पर यह भी बिल्कुल सिलिकॉन का नहीं है यह भी यहां पर पुरा सिंगल प्लास्टिक वाला ही है तो इसमें भी आपको प्रोटेक्शन एकदम जीरो लेवल का मिलने वाला है लेकिन यह जो लुक देता है यह बहुत ही बढ़िया लुक देता है और रिग्यर वालों ने क्या किया कि यहां पर इस वाले कवर को लेकर कि यह जो गिफ्ट कार्ट वाला कवर है इस कवर को लेकर कि इस पर एक जो है स्किन चड़ा दिया है तो स्किन चड़ाने के वज़े से यहां पर ने एक अलग सा ही एक प्रीमियम सा लुक आ गया है सा पर आपने सुना carbon fiber की आवाज सुनने में काफी अच्छी रखती है, feel भी बहुत ही अच्छा है, इस cover का बहुत ही premium feel है, लेकिन अगर मैं आपको फिर से phone लगा करके दिखा हूँ, तो यहाँ पे cut out आप देख सकते है, proper है, नीचे के भी, ऊपर के भी, दोनों ही तरफ के cut out एक cover, साथ ही में यह जो cover है यह आपके phone को जो है, बहुत ही अच्छा है, एक light weight feeling के साथ, लेकिन हाँ उसी तरीके सा यहाँ पे आपको protection बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, अगला जो rig gear का cover है, वो यहाँ पे कुछ पिछले वाले gift card के cover के जैसा ही है, यह भी यहाँ पे transparent cover है, और मै इस वाले cover के comparison में, अगर यह carbon fiber के comparison में अगर हम देखने जाए, तो इस वाले के comparison में यहाँ पे यह जो यह वाला cover है, यह थोड़ा सा जाधा बहतर निकल के आता है, protection के वामले में, बाकि इस वाले cover में भी आप देख सकते हैं, सामने की तरफ से protection थोड़ा सा बेटर है, काफी जल्दी पढ़ जाएंगे, और अगला cover सबसे famous cover है, जो कि यहाँ पे rigor का zund case, zund case यहाँ पे अपने नाम सुना होगा, बहुत ही famous cover निकल के आ जाता है, अगर आपको में दिखा दू तो यह देख सकते हैं, यह इसलिए famous है क्योंकि इसमें protection काफी अच्छा मिलता है, यहाँ पे देख सकते हैं, फोन आपका कुछ इस तरीके का दिखता है, फोन बहुत ही बहतरीन लगता है देखने में, पीछे की तिरफ से आपको camera cutout वगएरा वही same देखने को मिल जाता है, पीछे से protection camera को अच्छी मिल जाती है, यह cover पतला भी है बहुत जादा, तो यहाँ यहाँ पे lightweight भी है, साथी में यहाँ पे buttons काफी अच्छी tactile feeling वाले देखने को मिल जाते हैं, साथी में यहाँ पे जो है ऊपर के cutouts भी proper है, नीचे के cutouts भी proper है, लेकिन इस वाले cover में भी हलका सा एक दिक्कत है, क्योंकि यह वाला cover है थोड़ा सा पतला cover है, तो इसमें हलकी स यहाँ पे protection काफी बढ़िया है, corners में भी यहाँ पे protection बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर आपको यह देख सकते हैं, इस तरीके का armor look, या फिर मैं कहूं इस तरीके का air cushion technology देखने को मिल जाता है, लेकिन जो सामने के तरफ screen के तरफ का protection है, वो उतना कुछ खास नही पेरा नहीं दे पाएगा, तो screen protection उतना अच्छा नहीं है, लेकिन overall phone का यहाँ पे side, corners या फिर मैं back protection की बात करूँ, तो काफी एक अच्छा cover निकल के आता है, और lightweight भी है, काफी पतला भी है, तो इसके कारण से यहाँ पे आपके phone में weight जादा नहीं बढ़ता, अगला brand है golden sand यहाँ पे यह जो है काफी अच्छे covers बनाते हैं, इंडिया के अंदर ही, यह इनका एक leather type वाला cover है, वैसे यह leather का बना हुआ नहीं है, यह silicone का ही बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे leather वाली finish देता है, यहाँ पे autofocus लिखा गया है, यह design काफी अदा बहतरीन है, और आपने यह design काफी बार देखा भी होगा, यहाँ पे देख सकते हैं, फोन का looks कुछ इस तरीके से दिखता है, काफी classy सा look आता है, काफी formal सा look आता है, इस पे phone लगाने के बाद, देख सकते हैं, cutouts एकदम proper है, camera का, ऊपर का cutout भी एकदम बढ़िया है, नीचे की cutouts भी proper है, साथी में बा काफी अच्छा है, लेकिन सामने से उतना कुछ खास नहीं है, देख सकते हैं, यहाँ पर सामने से यह वाला जो part यह उबरा हुआ, आपको medium लेवल का यहाँ पर protection प्रोवाइड कर देगा, सामने से, जहाँ पे हलका full का, अगर drop वो tap का phone, तो बच जाएगा, यह वाला cover बच लके अलके protection मिलते हैं overall cover दिखता अच्छा है अगर आपको जो है looks के लिए चाहिए तो आप इसे ले सकते हैं और एक lightweight cover एक थिन case चाहिए अगर आपको तो आप इसे buy कर सकते हैं तो यह है अगला cover golden sand का यहाँ पर यहाँ आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके का दिखता है यहाँ पर आपको पीछे की तरफ इस तरीके का matte finishing दिया गया है और साथी में यहाँ पर camera cutout वगर एकदम proper दिया गया है फोन को एक पर जल्दी से लगा लेते हैं काफी thin काफी पतला cover है लेकिन यहाँ पर जो है looks काफी अच्छा है इस cover का यहाँ पर side में आप देख सकते हैं alert slider का cutout वगर एकदम proper मिल जाता है साथ में buttons की बात कर तो यहाँ पर buttons की quality भी काफ़ अच्छी है और काफी tactile quality के buttons देखने को मिल जाते हैं लेकिन वहीं पर बात कर यहाँ पर protection की तो यहाँ पर पीछे की तरफ आपको काफी अच्छा protection मिल जाता है camera protection भी काफी अच्छा खासा मिल जाता है यहाँ पर कोनों में air cushion technology दी गई है यह देख सकते हैं यहाँ पर यह वाला part आपको देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर हर कोने में आपको air cushion technology मिल जाती है तो अगर यह पीछे से गिर जाता है तो आपका phone बच जाएगा side से kone से corner से भी गिर जाता है तो आपका phone बच जाएगा लेकिन सामने की तरफ देख लेते हैं क्या हाल है यहाँ पे तो सामने की तरफ देख सकते हैं इतना यह उबरा हुआ है और यह काफी tight है यहाँ पे तो definitely सामने की तरफ भी काफी अच्छा protection मिल जाता है यह था golden sand के दो cases दोनों का ही link नीचे description में दिया हुआ है और अगला brand है यहाँ पे movie case इस brand का मुझे एक ही case देखने को मिला और यह वाला case मुझे बहुत ही बहतरीन लगा यहाँ यहाँ पे यहाँ पे यह वाला case पहले तो matte finishing के साथ आता है पीछे की तरफ तो यहाँ पे scratches बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे fingerprint भी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं पड़ता है क्योंकि matte finishing है और काफी अच्छी वाली matte finishing है साथी में यहाँ पे buttons बहुत ही अच्छे tactile feeling वाले आपको देखने को मिल जाते हैं देख सकते है buttons कितने उभरे हुए है तो easily आप इन्हें spot भी कर सकते हैं और बहुत ही easily आप इसे use भी कर सकते हैं और साथी में इस वाले cover के अंदर आपको protection भी काफी अच्छा मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे पीछे की तरफ का तो protection है वो तो even है ही लेकिन यहाँ पे जो corners और side का protection है वो भी बहुत ही बढ़िया है क्योंकि इसमें sides में भी और corners में भी यहाँ पे air cushion technology मिल जाती है लेकिन बात करें भाई screen के तरफ की तो यहाँ पे देख सकते है screen के तरफ से यह जो है एकदम हलका सा उबरा हुआ है लेकिन यह जो उबरा हुआ है यहाँ पे बहुत ही tight fitting के साथ है तो यह बहुत ही अच्छा protection देता है और इस वाले cover को मैंने सबसे पहले order कर रहा था यहाँ पे Amazon से क्या होता है कि यहाँ पे finger prints बिल्कुल नहीं पड़ते और scratches तो बिल्कुल भी नहीं आते हैं तो definitely यह वाला cover में सबसे जादा recommend करना चाहूंगा क्योंकि यहाँ पे protection भी अच्छा है दिखता भी अच्छा है और overall pricing काफी कम है इसकी अगला हमारा जो cover brand है वह यहाँ पे gear 31 औ अगर आपको पता होगा तो यहाँ पे यह YouTuber है इनका brand है यह इन्होंने खुदी इस brand को शुरू किया है यहाँ पे यह लोग covers वगएरा sell करते हैं इस brand के अंदर में covers और यहाँ पे tempered glass वगएरा sell करते हैं तो मैंने इनका cover खरीद लिया है OnePlus 12R के लिए और यहाँ पे यहाँ मेरा address है यह निकल गया बाहर इनका packaging काफी बढ़िया है यहाँ पे gear 31 ओके अब shift your tech वाव ओके तो box खोलते हैं यहाँ सबसे पहले cover रखा गया है तो cover की quality सही लग रही है packaging काफी अच्छा किया गया है premium packaging है cover यहाँ पे silicon cover है काफी hard cover है यहाँ पे अंदर के दरफ देख सकते हैं velvet finish आपको देखने को मिल जा रहा है और यह वाला cover आपको यहाँ पे OnePlus के पुराने covers की याद दिलाएगा OnePlus पहले यहाँ पे silicon cover sell करता था अपने phone के लिए उसी तरीके का cover यहाँ पे यहाँ देखने को मिल जाता है okay तो fitting बहुत ही बहतरी न यहाँ पे जो है इसको पकड़ने भी बहुत ही अच्छी feel आ रही है और बहुत ही smooth बहुत ही soft यहाँ पे इसको पकड़ने में definitely premium feel आ रही है और साथ में मुझे पता चल रहा है कि यहाँ पे phone को protection भी काफी अच्छा मिल जाएगा चारो ही corners में आपको air cushion technology दिया गया है साथ में यहाँ पे sides में भी अच्छा खासा padding मिल जाता है तो यहाँ पे phone अगर अपर side से भी गिर जाता है तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी पीछे से आप देख सकते हैं बहुत ही अ कामनी की तरफ से भी आप देख सकते हैं protection काफी बहतरीन है यह देखे काफी जादा उभरा हुआ है screen के उपर तो अगर आपका phone ऐसे तरह किसे गिर भी जाता है तो देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रहा है cover यहाँ पर touch हो रहा है सबसे पहले तो इस के तरफ भी आप देख सकते हैं सारे cutout अच्छी तरीके से दिये गए हैं और साथी में यहाँ पर जो alert slider है उसका भी cutout एकदम proper दिया गया है एकदम अच्छी quality का यहाँ पर cutout बगेरा मिल जाता है finishing देखिए यहाँ पर cutout का कितना बढ़िया है तो overall मैं कह सकता हूँ इस case क जो quality है वो बहुत ही बहतरीन है साड़ी 600 रुपए के हिसाब से बहुत ही अच्छा और premium quality का एक case आपको मिल जा रहा है और definitely मैं कह सकता हूँ कि अगर आपको buy करना है तो आप इसे buy कर सकते हैं मैंने भी इसे खुद से buy करा हुआ है कोई भी sponsored video नहीं है यहाँ पर protection काफी लेकिन अगर आपको अपने OnePlus 2LR के लिए चाहिए एकदम सबसे best cover आपका budget का कोई भी दिक्कत नहीं है आप जो है यहाँ पे 2-3,000 रुपए खर्च कर सकते हैं आपको best protection चाहिए best दिखने वाला cover चाहिए और यहाँ पर ऐसा cover आपको खरीदना है जो कि यहाँ पर सालों सालो तक चले आपको cover चेंज करने की जरूरत ना पड़े इस तरीके का cover अगर आपको खरीदना है तो आपको यहाँ पर जाना चाहिए निलकिन के इस वाले cover के साथ जिसका नाम है निलकिन Cam Shield Pro Case यहाँ पर यहाँ पर यह वाला cover महंगा आता है 2400 रुपए का यह आता है लेकिन मै यहाँ पर देख सकते हैं एकदम ही rugged वाली feeling है यहाँ पर protection के मामले में एकदम A class protection देखने को मिल जाता है सबसे best quality का आपको यहाँ पर material use किया हुआ है पूरा plastic है और यहाँ पर hard quality का plastic है एकदम जो है strong quality का plastic है यह बिलकुल भी यहाँ पर तूटे का नहीं बिलकुल भी flexible नह है इसको लगा लेते हैं और देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लूक आता है यहाँ यहां पर हल्का सा यहां पर भारी हो जाता है बहृग होता में का अच्छा पड़े साथ में सकते हैं कावी अलग लुक है ओपर आप देख सकते हैं काट अच्डम proper है यहाँ इस साइग dit access कर सकते हैं साथी में यहाँ पर एक छोटा सा निलकिन की branding है अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यह देखिए निलकिन की branding और नीचे की तरफ यहाँ पर जो है यह सारा cutout देखने को मिल जाता है यह वाला cover है न एकदम ही extreme level पर आपके फोन को drop protection से बचा लेगा मैं थोड़ा सा यहाँ पर test कर रहा इसको अपने height से ऐसे नीचे गिरा करके और मुझे यहाँ पर जो है काफी बहतरीन लगा यह वाला case यहाँ पर camera आपका बहुत ही जादा safe रहता है कैसी भी आपका phone आप गिरा कोई यहाँ पर जो है दिक्कत नहीं आएगी camera में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ पर इसको open करने के लिए छोटा सा कर दीजिए उपर तो इससे आपका camera बहुत यह अची तरीके से बचा हुआ रहेगा scratches से भी और अगर आपका phone गिर भी जाता है तो आपका phone को बिल्कुल भी damage होने नहीं देगा protection के साथ-साथ यहाँ पर quality आप देख सकते हैं buttons का बहुत ही tactile feeling वाले buttons हैं बहुत ही instantly यहाँ पर click हो जाते हैं देख सकते हैं यहाँ पर volume rockers बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर click हो जा रहे हैं overall यहाँ पर मैं कह सकता हूँ इसकी quality बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छी quality का और सबसे expensive case अगर आपको buy करना है OnePlus 2LR के यहाँ पर आपको जो है design भी अच्छा मिले protection भी अच्छा मिले हाथ में पकड़ने में भी अच्छा हो तो ऐसा cover मुझे यहाँ पर मिल चुका है जो कि यहाँ पर zap case की तरफ से इस case का नाम है यहाँ पर suitcase cover और suitcase की तरफ दिखता भी है और हम सभी को पता है कि यह वाला cover कितन payment protection सस्ते में मिल जाता है lightweight भी है तो आपके phone को जादा weight भी नहीं देता और जल्दी से phone में लगा लेते हैं तो देख सकते हैं look भी बहुत ही बढ़िया आता है इस वाले cover को लगाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर looks बहुत ही अच्छे हो गए हैं एकदम आपके phone का हुलि दिया दिये गए है side में यहाँ पर buttons बहुत ही tactile feeling वाले देखने को मिल जाते हैं और अगर मैं click करके आपको दिखा हूं तो यह देख सकते हैं बहुत ही easily यहाँ पर click भी हो जा रहे है और बहुत ही soft click है यहाँ पर बहुत ही अच्छा feeling आती है इसको click करने पर साथी में जो है alert slider को access कर सकता हूं लेकिन अब सबसे important चीज़ की बात करें वह है protection तो यहाँ पर जो है सामने की तरफ से अब देखिया यहाँ पर इस screen में जो है बहुत ही अच्छा protection देखने को मिल रहा है इस cover के साथ देखिया कितना जादा उबरा हुआ है और बहुत ही tight है ऐसा बि से गिरता है चाहिए वो पीचे से गिरे सामने से गिरे कोने से गिरे यह वाला cover definitely आपके फोन को बचा लेगा क्योंकि ultimate protection आपको देता है यह वाला cover तो overall यहाँ पर यह था video oneplus 2LR के सारे cases का आपको मैंने सबसे best case सबसे cheapest price में आने वाला सबसे best case बता दिया जो कि यह zap case का case है इसको आप directly जाकर buy कर सकते है Amazon का link मैंने नीचे description में दिया हुआ है इस case का और बाकी सारे cases का और description में यहाँ पर मैंने कुछ screen guards का भी link दिया हुआ है जो कि मैंने यहाँ पर थोड़ा सा test वगरा किया हुआ है 2LR के उपर तो वो भी आप में यह चेक out कर सकते हैं नीचे description में लिंक है बाकि वरहल इतना इता है इस वीडियो में आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद तब तक लिए उस तो जैहन बंद मातरम और enjoy कीजिए अपना OnePlus 12R